हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर दोस्तों आपके भी laptop में sound का प्रॉब्लम आ रहा है तो sound का प्रॉब्लम दोस्तों उसको आप कैसे सॉल्यूशन कर सकते हैं, या फिर मान लीजिए जैसे आपका sound जो है एक घंटे पहले या फिर एक दिन पहले आपका सही चल रहा था, लेकिन अभी अचानक जो है आपका sound का प्रॉब्लम आ गया है, आपका स्पीकर जो है वो बजना बंद हो गया है, तो उसे आप कैसे सही कर पाएंगे। तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपना कर्सर लेके आ जाना है नीचे और यहाँ पे देखेंगे स्पीकर का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको माउस का राइट बटन को क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं चार पांच ऑप्शन है। इसमें दोस्तों आपको यहाँ पे ओपन Sound सेटिंग है, सिंपली इस पे क्लिक करके यहाँ से सेटिंग में आ जाना है। अब सेटिंग में आने के बाद सिंपली दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले तो देख सकते हैं मास्टर जो वॉल्यूम है वो आपको यहाँ पे फुल कर देना है। अभी हम यहाँ पे नहीं कर सकते हैं ये फुल, क्योंकि हमारा रिकॉर्डिंग चल रहा है। तो आपको यहाँ पे ये एक तो प्रॉब्लम ये आ गया है कि यहाँ पे मास्टर जो वॉल्यूम है इसको आपको फुल रखना है। उसके बाद ऊपर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको चॉइस करने के लिए एक ऑप्शन मिलेगा, जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं स्पीकर हेडफोन रिटेक लिखा हुआ है, यहाँ पे एरो का भी निशान है। इस पे क्लिक करेंगे हम तो देख सकते हैं ये एक ही हमारा ऑप्शन है, तो यहाँ पे एक शो हो रहा है। अगर आप में दो तीन है तो सिंपली आपको स्पीकर हेडफोन वाला ही ऑप्शन चूज करना है। उसके बाद क्या करना है, आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल करके आना है। स्क्रॉल करके जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है मैनेज Sound डिवाइस, तो सिंपली इस पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद ही यहाँ पे देख सकते हैं पहले नंबर पे ही मिलता है स्पीकर हेडफोन। सिंपली इस पे क्लिक करके यहाँ से इस टेस्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपका दोनों स्पीकर जो है वो बजेगा। अगर बज रहा है तो इसका मतलब आपका स्पीकर सही है, कुछ आपको प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वजह से आपका sound जो है वो सुनाई नहीं दे रहा। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, आपको टेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ जो है आपको पहले टेस्ट करना है, तो आपको दो बार बीप का Sound सुनाई देगा। तो यहाँ पे सिंपली टेस्ट कर लेना है। उसके बाद भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो सिंपली बैक आके यहाँ पे एक ऑप्शन देखेंगे, ट्रबल शूट का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डिटेक्टिंग प्रॉब्लम यहाँ पे शो कर रहा है, यानी जो भी प्रॉब्लम आपके laptop में आया है sound की वजह से वो प्रॉब्लम आपको यहाँ पे सॉल्यूशन ये खुद बताएगा। तो आपको सिंपली दोस्तों ये वाला जो चेकिंग है वो चेकिंग को पूरा होने देना है, और चेकिंग दोस्तों यहाँ पे पूरा होने के बाद कुछ ना कुछ अगर सॉल्यूशन होगा तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे शो कर जाएगा। अगर आपका पहले से ही ठीक होगा तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं Sound ऑफ यहाँ पे इफेक्ट एक प्रॉब्लम हमारे laptop में आया है जिसकी वजह से हमारा sound जो है वो सुनाई नहीं दे रहा है। उसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन है, एक तो प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि यस ओपन ऑडियो इनसेंटमेंट, या फिर दूसरा है कि नो। तो आपको सिंपली यस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक करके इसको फिक्स करना है, वरना आप नो पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा।
वो जैसा प्रॉब्लम आपका पहले आ रहा था वैसा ही रह जाएगा। तो यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको साउंड का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करना है। हमारे laptop में दोस्तों ये वाला प्रॉब्लम ही शो हो रहा है, हो सकता है आपके laptop में कोई दूसरा प्रॉब्लम यहाँ पे शो करेगा। तो वहाँ पे भी दोस्तों आपको दो ही ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोनों ऑप्शन में से आपको येस और नो का मिलेगा। तो येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको सॉल्व कर लेना है अपने प्रॉब्लम को। इतना करने के बाद दोस्तों अगर आपका laptop यहाँ पे अगर मान लीजिए पहले से इसको आप काफ़ी देर से इसको ओपन करके रखें तो सिंपली दोस्तों इसको एक बार फिर से रीस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। तो टेस्ट वाला ऑप्शन दोस्तों यहाँ जो है मैनेज साउंड डिवाइस, इस पर ज़रूर क्लिक करके आप यहाँ पे टेस्ट कर लेना है कि आपका पहले स्पीकर सही है या फिर नहीं। हो सकता है बहुत लोगों का ऐसा होता है कि स्पीकर ख़राब होने की वजह से जो है उसका Sound नहीं आता है। तो पहले यहाँ पे टेस्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करके जो है आपको टेस्ट कर लेना। हम दोस्तों एक यहाँ पे रिकॉर्ड करके आपको लगा देंगे कि कैसा इसका जो है बीप Sound निकलता है। तो इसको दोस्तों देखने के बाद आपका भी अगर laptop में इस तरह से Sound आ रहा है, इसका मतलब आपका स्पीकर जो है वो सही है।
तो टेस्ट वाले ऑप्शन पे दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक Sound सुनाई देगा। उसी तरह से दोस्तों आपके भी laptop में Sound आएगा। आप थोड़ा सा यहाँ से ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे दो Sound आएगा, इसका मतलब आपका दोनों स्पीकर जो है वो सही है। इस तरह से अगर आपका Sound आ रहा है इसका मतलब स्पीकर आपका सही है।
तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।